मैं घर पे रह के कोई भी मतलब मेहनत के काम न करूं और हमेशा पैसे कमाता रहूं। तो भाई मैं आपके बीच एक ऐसा ही बिजनेस लेके आया हूं कि आपको कोई मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। कोई भी मेहनत आप नहीं करोगे फिर भी आप महीने का चार लाख पाँच लाख रुपए आसानी से कमा सकते हो। उसमें थोड़ी सी दोस्तों आपको दिमाग लगाने की ज़रूरत होगी कि ये बिजनेस क्या है और किस तरीके से आप इस बिजनेस में काम कर सकते हो। और दोस्तों जो भी मैं बिजनेस आपके बीच बताने का प्रयास कर रहा हूं, इस बिजनेस में आपको एक पैसे लगाने की ज़रूरत नहीं है, एक पैसे आपकी नहीं लगेगी इस बिजनेस में। और सिर्फ आपकी लगेगी तो क्या लगेगी, दिमाग। जो भी मैं आइडिया आपके बीच बताने का प्रयास कर रहा हूं और जो भी बिजनेस के बारे में मैं जिक्र करने जा रहा हूं दोस्तों, अगर आप इस वीडियो को स्किप नहीं करते हो, देख लेते हो, तो ये बात हकीकत है कि दोस्तों आप बिल्कुल स्मार्ट वर्क करके आप महीने का चार से पाँच लाख रुपए आसानी से कमा सकते हो। वो भी आपको कोई चीज़ की ज़रूरत नहीं है, ना दुकान की ज़रूरत है, ना गोदाम की ज़रूरत है, ना ही आपको माल खरीदने की ज़रूरत है, ना ही आपको मशीन लगाने की ज़रूरत है, ना ही आपको कहीं भटकने की ज़रूरत है। जो गांव में लड़के घूमते हैं, जो गांव में फ्री फंड में घूमते हैं, आवारा लड़के जो होते हैं, इधर उधर घूमते रहते हैं, कोई काम से मतलब नहीं रहती है, उनको शर्म लगती है काम करने में, उनके जरिए से दोस्तों आप समझदार बन के पैसे कमा सकते हो। अब आपके मन में बहुत से ऐसे सवाल हैं, सवाल को साइड में रखता हूं और मैं सीधे मुद्दे की बात करता हूं। दोस्तों अगर आपके मन में सवाल हो तो आप कमेंट करके भी बता सकते हो। दोस्तों ये बिजनेस इतना बेहतरीन है कि आप इस बिजनेस को अपने घर से स्टार्ट करके पैसे कमा सकते हो। ये बिजनेस क्या है दोस्तों और कैसे इसमें काम करनी है? भाई काम बहुत आसानी से करनी है। आपके पास थोड़ी सी दिमाग है, आप थोड़ी सी पैसे वाले हो तो इसमें पैसे लगाने की ज़रूरत नहीं है। आप दिमाग वाले हो, थोड़ी सी तेज हो, तो दोस्तों आपके यार दोस्त जो भी चार पांच आदमी लड़के जो घूम रहे हैं उनको लेके आप साथ में काम करा के पैसे कमा सकते हो। दोस्तों आपको सीधे साइड पे जानी है, जिसके यहाँ भी काम अगर हो रही है, चाहे वो छोटा काम हो या बड़ा काम हो, वहाँ पे आपको जानी है, आपको जानकारी लेनी है कि क्या आपके यहाँ ये काम है। अगर वो जानकारी आपको मिल जाती है कि हाँ इनके यहाँ काम है, तो आप चार लड़कों को, पांच लड़कों को, दस लड़के को जो घूमते हैं उनको आप पैसे की जो भी बात है आप कर सकते हो और उनके एक एक आदमी के ऊपर आप कमीशन कमा सकते हो। दोस्तों ये लेबर मजदूर आपके रहेंगे और आप डायरेक्ट मालिक से बात करोगे, पैसे मालिक से आप लोगे, आप इन लोगों को पेमेंट दोगे। दोस्तों आपके यार दोस्त जो भी घूम रहे हैं उनके थ्रू आप अच्छा खासा पैसे कमा सकते हो इस बिजनेस से। दोस्तों आपको कुछ नहीं करनी है। अगर आप थोड़ी सी दिमाग वाले हो, जैसे मान लो किसी के घर बन रहे हैं तो वहाँ पे मिस्त्री और लेबर की ज़रूरत है, आप गए वहाँ पे जाके बोले कि भैया मेरे पास मिस्त्री और लेबर है, तो भाई आप वहाँ पे बात कर लिए कि पाँच सौ रुपये मुझे चाहिए या छः सौ रुपये दिहाड़ी चाहिए। आप यहाँ पे आए और यहाँ पे आने के बाद आप ये लोग से बात किए कि भाई मैं पाँच सौ रुपये आपको रोज़ का देने वाला हूँ, पाँच सौ रुपये मैं रोज़ का देने वाला हूँ, घूमने से और इधर उधर भटकने से कोई फ़ायदा नहीं है, मैं पाँच सौ रुपये आपको दूंगा और तीन सौ रुपये लेबर को दूंगा या चार सौ रुपये दूंगा। जो भी रेट चल रही है दोस्तों उसमें आपको पचास से सौ रुपये आपको कमानी है एक एक आदमी के ऊपर। अगर एक आदमी के ऊपर आप पचास रुपये भी कमाते हो, सौ रुपये भी कमाते हो, अगर मान के चलो पचास रुपये कमाते हो, अगर दस आदमी को आप भेज दिए तो आपकी पाँच सौ रुपये तो ऐसे ही बन गई, पाँच सौ रुपये तो आपकी ऐसे ही बन गई बगैर मेहनत किए हुए। लेकिन थोड़ी सी आपको दिमाग की इस्तेमाल करनी होगी दोस्तों, आपको समझदारी से काम करनी होगी। अगर आप इस तरीके से करना चाहते हो तो दोस्तों बहुत अच्छा आप इसमें पैसे कमा सकते हो और किसी को भी बुरा नहीं लगेगी। भाई उसको काम ढूंढने की टेंशन नहीं है, मुझे मान लो काम ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, मेरे पास काम ऑलरेडी आप दे रहे हो, तो मुझे क्या चाहिए, चलो पचास रुपये आप ले भी रहे हो फिर भी मुझे टेंशन नहीं रहेगी। क्यों? ना ही मुझे पैसे की टेंशन है कि पैसे मालिक रख लेगा या पैसे न देगा, ये भी टेंशन नहीं है। दूसरा ये पॉइंट है कि भाई मालिक से कौन जाएगा किच किच करने की, भाई इतना पैसे दो इतना पैसे दो। अगर मुझे काम मिल रही है तो मुझे क्या ज़रूरत है इधर उधर भटकने की। रोज़ का अगर पाँच सौ रुपये मुझे मिल रही है, पंद्रह हज़ार के महीने मुझे कमाने को मिल रही है, तो दोस्तों मुझे भटकने की क्या ज़रूरत है। अगर आप इस तरीके से काम लोगों से बात करके अपने पास लेबर मजदूरी, लेबर मजदूर को रख लेते हो, रख के आप उनको काम बांटते हो, काम उनको देते हो, तो भाई साहब इसमें कमीशन के तौर पे आप रोज़ का 500, 700, 1000 रुपये आसानी से कमा सकते हो। जितना आप लेबर मजदूर रखोगे अपने पास, मतलब अपने कंट्रोल में कि भाई ये 10 आदमी है मेरे कंट्रोल में है, मैं इनको जहां भेजता हूं वहां ये जाते हैं, ये काम करते हैं, उनको कहीं भटकने की ज़रूरत नहीं है, ना ही आपको भटकने की ज़रूरत है। आपको सिर्फ भटकने की ज़रूरत ये है कि आपको जगह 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 जाके जो भी काम हो रही है पता लगानी होगी कि यहाँ पर काम शुरू होने वाला है या यहाँ पर काम हो रही है। इस तरीके से करके दोस्तों आप कमीशन के तौर पे आप इसमें पैसे कमा सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करूंगा कि जो भी मैं जानकारी दिया आपको शायद पसंद आई हो। अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नए हो, मेरे चैनल का नाम है दोस्तों YouTube wala Business को सब्सक्राइब करके रखना, ताकि मैं इसी तरीके से नॉलेज और टेक्निकल बिजनेस के आइडिया में बताते रहता हूं, तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलेगी, उससे आप कहीं ना कहीं बिजनेस कर पाओगे। फिर मिलूंगा आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए मुझे दे दो इजाज़त। जय हिंद, वंदे मातरम।